हेलो फ्रेंज मैं मॉनिका आपकी गार्डनर दोस्त आज आपको आपसे मनी प्लांट को पानी में कैसे लगाते हैं उसके बारे में बात करूंगी तो मनी प्लांट को फ्रेंज पानी में ग्रो करते हैं यह पानी में बहुत अच्छी ग्रो होती है लेकिन इसकी बहुत ज्याद जमीन पर लगाना चाहते हैं तो पहले आप एक दो हफ्ते इसको पानी में इसकी रूट्स को डबलब कर लीजे और उसके बाद इसे जमीन में लगाईए तो यह और भी अच्छी तरह ग्रो करती है तो ग्रो करने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको पानी जो लेना है वो डैरेक्ट जब निधा रहा होता है वह पानी इसको ग्रो करने के लिए इसलिए क्योंकि उसमें क्लोरीन वह गएरा तो आप स्प्लैः वाले के निधर नुक्सान सेकता है तो अगर आप को पानी नहीं लेना चाहते हैं तो आप एक हटा है हुआ क्म की नेजरी न कशो करने क ये ये यीज से करें वैसे आरो का पानी यूज करें आजकर तो सब घैसाय होता है तो वह सब्सक्राइंब क्लिएह तो एक दम च्इस बाटल में लगा इस सब्सक्राइब यूज निकलती है यह ज़या क्लिन कंटी निकलने कि यह रूट्स की जो adventitious roots होती है छोटी सी जो अलग जगह से निकलती है उनके लिए निकलने की यह बहुत अच्छी जगह होती है अच्छी क्या मतलब यहीं से निकलती है वो तो देखिए यह चुटी चुटी roots यहां से निकल भी नहीं है आप लोग जानते होंगे money plant में निकलती है तो ऐसी cutting लेजिए इसमें कम से कम 123 तीन तो notes होनी ही चाहिए यह उपर एक fourth भी है minimum है यह इत्ता तो आप stick लीजिए यह minimum है जो मैंने लिए आपके लिए थोड़ी लंबी भी ले सकते हैं लेकिन आप बहुत ज़्यादा लंबी लेंगे तो फिर उसको थोड़ा सा develop होने में प्रॉब्लम होगी उसको इन लीव से moisture loss भी होगा और सब है तो आप इतनी ले लेजिए इससे थोड़ी बड़ी पांच या छे नोड़ वाली भी ले सकते हैं मिनिमा मित्ति आपको लेनी पड़े और उसमें फिर हम क्या करेंगे कि और आप stem जो ट्विग लेंगे वह ऐसी यह दंडी जो लेंगे जिसमें सारे पते हल्दी हों आप इसमें मेरे में सारे पते हल्दी हैं बस यह आपको यह जो टिप देख रही है न यह ब्राउन यह इसलिए हो रही है कि अब भी बारिश होई है हमारे हैं बहुत ज्यादा तो उससे तोड़ा सा over watering हो गया है मेरे घं प्लांट से जब इसको आपको काटना है मैंने तो यह ले ली लेकिन जब आप इसको प्लांट से काटेंगे तो कहां से काटेंगे यह मैं बता रही हूं यह जो नोड है ना अभी मैंने यह से पत्ती काटी है यह देखिए यह जो नोड एरिया है इसके जस्ट ऊपर से 45 डिग् कर लेंगे ताकि अगर आपने किसी और प्लांट में ऐसे में यूज इसको किया हूँ जिसमें कोई इंफेक्शन हो तो वह इंफेक्शन इस जो कटिंग है इसमें नहीं आए आपके पास और कुछ नहीं है तो आपके घर में जो लाइजोल आता है पोच्चे में लगाने वाला तो मॉपिंग के लिए जो लाइजोल यूज होता है उससे भी आप इसको दो सकते हैं वो भी बैक्टिरिया को किल कर देता है तो आपने देख लिया कि मैंने इसको कहां से काटा मैंने इसको काटा है यह देखिए एक बार और जहां से यह पत्ति निकलती है यह देखिए उस अब हम क्या करेंगे इस से उपर जो रहा हुआ है उसमें जितना हिस्सा हमें पानी के अंदर रखना है उस पांदर नहीं होने चाहिए क्योंकि पत्तियान जब अंदर जाएंगी तो वह गलेंगी और पानी को खराब करेंगी उसमें बेक्तیरिया होगा और फिर पानी गंदा हो जाएगा तो प्लांट ग्रो नहीं करेगा अब हमें इसको इस बॉटल में डालना है तो हम इस एक नोड को पानी के अंदर रखेंगे आप दो भी रख सकते हैं लेकिन एक ही रखें तो भी चलेगा काम यहां से इस सारे पोश्चन से रूट्स निकल जाएंगी यहां से रूट्स निकलेंगी और यहां से भी रूट्स निकलेंगी इस जगा से भी तो अब आप मैं इसको ये इतना अंदर डाल रही है तो देखिए ये इसकी जो लीफ है इसकी लीफ के कारण ये और अंदर ने जा रहा है और सिरफ एक नोट अंदर है ये देखिए इतनी अब आप ऐसे भी कर सकते हैं जैसे आपने ये जो बॉटल ली है इसका धकन लेके और धकन के अंदर एक होल कर दीजिए और उसमें से इसको अंदर डाल दीजिए तो ये उस सेंटर में रहेगी तो ये इसकी दिवारों को भी टच नहीं करेगी ऐसे रहे तो सबसे अच्छा है यहां आप एक छोटा सा थर्मो कोल का पीस ली जिए और उसे इसको ऐसे पैक कर दीजिए ताकि ये बीच में इसको अभी थर्मो कोल का लेके शाइध पैक भी कर दूँ पास इस टाइम थर्मो कोल नहीं है अगर थर्मो कोल है तो उससे आप इसको ऐसे adjust कर दीजे ताकि ये बीच में ही रहे ऐसे और अगर इस बॉटल का आपके पास धकन होता है तो धकन में खोल करके उसको ऐसे डाल दीजे या फिर आप छोटे मूग की बॉटल लेंगे तो भी ऐसे रहेगा अभी मैंने इसको ऐसे डाला है ठीक है ये भी कोई गलत नहीं है लेकिन अगर ये दिवारों को भी टच नहीं करें और बिल्कुल सेंटर में रहे तो और भी अच्छा है जैसे मैंने यह लिया है अगर मैं इस इस होल में से भी इसको पास करती हूं ऐसे किसी वाहिर से इसमें से तो यह नहीं हो रहा है तो इसमें अगर आप या तो थर्मो को ले ले लिजे और या है इस बोटल के धक्कन में खोल करके उसमें से ऐसे पास करेंगे तो ये बीच में ऐसे रहेगा वैसे ऐसे भी जो है ये गलत नहीं है चलेगा वो बीच में रहे तो वो और भी अच्छा रहता है ये दिवार को भी टच नहीं करें तो और अच्छा रहता है तो इसको आप ऐसे रखेंगे और अब इसको आप शेड बावर है इस एरिये से रूट तो यह तब तक इसकी नहीं निकल आती है तब तक अच्छा रहा गा कि आप इसका पानी रोज change करिए अगर आ रोज चेंज नहीं कर सकते हैं तो एक दिन छोड़के तो change करिए यह क्यों कहा रहे हूं मैं क्योंकि यह कि यह स्टैम में जब तक हुआ हैं और हम ने इसको ऐसे अंदर डाल दिया तो जब तक यह हमने इसको ऐसे अंदर डाला है तो यह roots नहीं निकली है तो यह गलना शुरू होता है इसका थोड़ा थोड़ा यह जो tip वाला portion है यह धीरे धीरे गलता रहता है तो इसके गलने से जो bacteria निकलते हैं वो इस पानी को गंदा करते हैं तो उससे यह सारा गलने का ड फोड़ी सी शुरू होगी और आप उसका पानी नहीं बदलेंगे तो दीरे धीरे घीरे धीरे उपर तक गलता चला जाएगा तो इसको avoid करने के लिए जब तक इसमें जड़े नहीं निकल आती है जड़ निकलने के बाद तो इसका system काम करना शुरू कर देगा और जड़ों स होने से क्या होगा कि इसकी यह साड़ी stem जो है वो गल जाएगा और एक बार जब इसकी रूट्स निकल आती है तो उसके बाद आप इस बॉटल में या किसी भी बॉटल में इस पानी के अंदर आप थोड़ा सा NPK डाल सकते हैं जैसा मैं आपको बताती हूं कि एक लीटर पा एक चमच NPK डिजॉल्व करते हैं उसका आप दो बॉन्द इसमें डाल देजिए ओनली दो बॉन्द 15-20 दिन में एक बार आप उसमें डालेंगे तो यह आपका प्लांट और भी बहुत अच्छा ग्रो करेगा और दूसरी चीज एक लीटर पानी में एक पिंच एक चुटकी एक लीटर पानी में एक चुटकी NPK डालकर हर दूसरे चौते दिन इसकी पत्तियों पे अगर आपके पस और दूसरी भी कोई मनी प्लांट है मेरा एक मनी प्लांट का और वीडियो है उसको भी आप देखेगा उसमें मैंने केयर ओफ मनी प्लांट बताया है तो मनी उन पे आप एक लिटर पानी में एक पिंच NPK डालके हर एक दिन चोड़के या दो दिन चोड़के आप हर तीसरे दिन उसमें उस पानी का छुड़काओ करेंगे तो मनी प्लांट बहुत अच्छा ग्रो करता है उसी पानी का आप दो तीन दिन में एक बार इस पर भी इच्छी घ्रो करेंगी एक चीज यह मनी प्लांट हम लगाते हैं डेकोडिटिव अगर आप पानी में लगाते हैं तो इसी को आप जमीन में ट्रांसफर कर सकते हैं ओके फ्रेंज मुझे लगता है मैंने आपको इसके बारे में सब कुछ बता दिया अगर आपको मेरे ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक करिएगा शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा थैंक यू फ्रेंज बाई